Hi friends, welcome back to my channel और मैं हूँ भारती। तो आज मैं आपको अपने दो प्लांट दिखा रही हूँ जो महँगे दामों में मुझे मिले थे। तो 160 के अराउंड मुझे ये मिले थे एक प्लांट, मतलब कि 160 ईच प्लांट का मुझे जो पे है वो करना पड़ा था। तो ये दोनों ही प्लांट जो है काफ़ी ख़ास है मेरे लिए, क्योंकि ये रेयर ही प्लांट होते हैं, आपको हर जगह पे नहीं मिलते हैं। पहला तो है ये Old Man Cactus, जो कि इसके ऊपर वाइट कलर के ऐसे हेयर होते हैं, तो जिसकी वजह से इसका नाम Old Man Cactus है। तो इसके जो ऊपर के हेयर हैं काफ़ी लंबे हो जाते हैं। तो जब मैंने इसको लिया था नर्सरी से तभी भी ये काफ़ी लंबे थे, लेकिन उसके बाद जैसे हेयर फॉल होता है तो वो भी झड़ गए और अभी ये कुछ ऐसी कंडीशन में है। और कैक्टस तो वैसे हार्ड ही होते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसकी केयर काफ़ी करती हूँ, बचा बचा के रखती हूँ केयर के नाम पे, ज़्यादा इसकी छेड़छाड़ नहीं करती हूँ। और कुछ टाइम पहले मुझे ऐसे लगा था कि इसके नीचे, जैसे नीचे वाले पार्ट में कुछ एक्टिविटी हो रही है, जैसे कि कुछ नया निकल रहा हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। तो कुछ दिनों में ये नॉर्मल मुझे लगने लगा। तो उसके बाद जो ये प्लांट है, इसके जो हेयर है अभी मुझे लग रहा है कि थोड़े थोड़े बढ़ रहे हैं, क्योंकि समर में ये जो कैक्टस हैं वो अच्छे जो है ग्रो करते हैं। फ्लावरिंग भी होती है, अब इस पर कब होगी, क्या क्या होगा कुछ पता नहीं है अभी। लेकिन इसके जो कांटे होते हैं बहुत ज़्यादा शार्प हैं, तो इसको मैं बहुत कम छेड़ती हूँ, क्योंकि इसके जो कांटे बहुत तीखे चुभते हैं। देखने में ऐसे लग रहा है कि सॉफ्ट होते हैं, लेकिन कांटे काफ़ी शार्प हैं। जो ऊपर इसके हेयर होते हैं जो टिप पे निकलते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। तो ये कुछ इसके बारे में है। उसके बाद है अगला ये प्लांट जिसका नाम है Lithops, और ये living stone जैसे दिखता है, जैसे स्टोन की तरह होता है, तो इसका नाम living stone है। और ये एक सकुलेंट प्लांट है, फूल भी खिलते हैं इस पर। जब मैंने बाय किया था नर्सरी से तब इस पर बड बनी थी, नहीं निकली थी मेरे पास ही आके, और फूल जो है खिलते खिलते जो है उससे पहले ही ख़राब हो गया था। तो अगर मुझे पिक मिली इसकी तो मैं ज़रूर लगाऊंगी यहाँ साइड में। और ये प्लांट जो है काफ़ी रेयर तो है ही, मतलब आपको मुश्किल से मिलेगा। यहाँ पे भी मैंने इसको एक ही नर्सरी पे देखा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा उनके पास भी ये वन मंथ तक रहा, उसके बाद उनके पास भी नहीं आया। तो जितना ये ऐसे रेयर मिलता है उतना ही ये प्लांट जो है डेलिकेट भी होता है, बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है।
तो इसको बचा पाना मुश्किल होता है। सर्दियों में इसका सीज़न होता है, लेकिन जैसे ही समर आती है या रेनी सीज़न आता है तो उसके जो लीव्स हैं वो गलना शुरू हो जाते हैं मॉइस्चर की वजह से। तो किसी काफ़ी एक्सपीरियंस्ड आदमी की मैंने वीडियो देखी थी, उनके, उनका कहना यही था क्योंकि वो इतनी तेज़ गर्मी में भी काफ़ी सारे उन्होंने इस तरह के प्लांट्स जो है लगाए हुए हैं और उनके पास ज़िंदा भी हैं। तो उन्होंने ये चीज़ कहा था कि मैं इनको बिल्कुल पानी नहीं देता हूँ तो मरने तो वैसे भी होते ही हैं तो इनको बिना पानी के आ, मैं रखता हूँ तो ये बच जाते हैं। तो मैं अभी वही जो फार्मूला है अभी इन पे आ, कर रही हूँ एक्सपेरिमेंट की कैसे होता है क्योंकि अभी यहाँ पर भी उतनी बरसात तो नहीं होती है। हो हुई है अभी शुरू आगे होगी आगे मॉइस्चर होगा बहुत ज़्यादा नमी होगी तब पता चलेगा। तो बस ये है कि मैंने इसको एक बालकनी के कॉर्नर में रखा हुआ है, कोने में, जहाँ पे पानी जो है बिल्कुल नहीं जाता। और लेकिन कल ऐसी थोड़ी बारिश हुई थी कि थोड़ी बौछारें छींटें इस पर पड़ गई, लेकिन मिट्टी फिर भी गीली नहीं हुई है। तो इतने से कुछ होता नहीं है वैसे। तो अगर ज़्यादा ही डेली ऐसे इस पर पानी पड़ेगा, मिट्टी भीगी रहेगी तो तो इसका ख़त्म होना तय है। तो इस तरह से ये कुछ महंगे दामों के प्लांट्स हैं जो कि काफ़ी मुश्किल से चलते हैं। मिलते भी काफ़ी मुश्किल से हैं। कैक्टस तो चल जाते हैं, लेकिन कुछ कैक्टस भी ऐसे होते हैं जो हमें कभी तो वीडियो का करते हैं यहीं पे एंड। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।